Hello everyone, good afternoon. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में, जिसमें आज मैं आप सभी के लिए एक क्वेश्चन है, एक नहीं तीन चार क्वेश्चन है, पांच क्वेश्चन डीआई का क्वेश्चन है। अभी रिसेंट जो नवंबर 2020 में एग्जाम हुआ था, आपके सामने आपको दिख रहा है नवंबर 2020 में हुआ एग्जाम। इसमें दो पैराग्राफ पूछे गए थे। एक तो जनरल जो रहता ही है पैराग्राफ, उसी से था, ठीक है। एक नया था Geography में डीआई से क्वेश्चन पूछ लिया था, डाटा इंटरप्रिटेशन से, जिसका ये क्वेश्चन पेपर नंबर जो है 96 से 100 का। अब ये हर किसी को उसमें अलग अलग हो सकता है, उसी को मैं इसमें आज डिस्कशन करने वाला हूँ, ठीक है। तो उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ये आपके सामने पहले मैं ज़रा आपको दिखा दूँ, ये वो क्वेश्चंस हैं आप देख रहे हैं, और इनको सोल्यूशन करेंगे पूरा आराम से, ठीक है। उससे पहले चलिए आपको अपने बारे में थोड़ा सा बातें बता देता हूँ। मेरा नाम अंकित कुमार है, ये मेरे द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है। आपको अगर वीडियो अच्छा लग रहा है और चैनल अच्छा लगता है तो आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये मेरी प्रोफाइल है अनअकैडमी पर, ठीक है। यहाँ पर मैं डेली क्लासेस ले रहा हूँ, फ्री भी और प्लस पर भी, तो आप मुझे आकर के यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और डेली मेरे साथ क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। और जिसके बाद आपको अनअकैडमी पर फ्री क्लासेस तो मिलेंगी ही, और कैसे ज्वाइन करना है वो मैं आपको बताऊंगा। ये अनअकैडमी पर मेरे प्लस कोर्सेज हैं दोनों, ये अपकमिंग नहीं है, ये ऑनगोइंग है, चल रहे हैं अभी, ठीक है। कोर्स ऑन Geography पार्ट वन, ये हमारा जो रेस्ट ऑफ द यूनिट्स हैं, हमने क्योंकि जियोमॉर्फोलॉजी को, ठीक है, हमने इसको थोड़ा सा अनअकैडमी पर मैंने जियोमॉर्फोलॉजी, ठीक है, क्लाइमेटोलॉजी, ओशनोग्राफी और एनवायरनमेंट, इसके अलावा थॉट, ठीक है, और इसके अलावा इंडियन Geography अभी हमारा चल रहा है। ये यूनिट्स कवर कर दी हैं और इनके बाद जो बची यूनिट्स हैं उनको हम इस कोर्स के अंदर डिस्कस कर रहे हैं। ये कोर्स ऑन Geography पार्ट टू है, जिसमें मैंने आपको बताया ना अभी कि इंडियन Geography को कवर कर रहे हैं, तो ये इंडियन Geography इसी के अंदर कवर किया जा रहा है। तो ये हमारे कोर्सेज है जिनको आप मेरा रेफरल कोड यूज करके Geography with Ankit नीचे लिखा हुआ है, इस्तेमाल करके आप देख सकते हैं। ये मेरा नया कोर्स लॉन्च होने जा रहा है, ठीक है, जो कि मेरा पहला बैच कोर्स है, ठीक है, बैच कोर्स है। <clears throat> इसका नाम आप देख ही रहे हैं, revision through PYQs paper one and paper two Geography, ठीक है। Geography का रिवीजन मैं आपको करवाने वाला हूं और पेपर वन का रिवीजन आप देख ही रहे हैं, तलवीर सर आपको करवाने वाले हैं। तलवीर सर आप जानते ही हैं सभी, किसी इंट्रोडक्शन के मोहताज नहीं है।
तो पेपर वन मैं करवा रहा हूँ और paper two geography, sorry paper one Talveer sir करा रहे हैं और पेपर टू Geography का रिवीजन मैं आपको करवाने वाला हूँ। एग्जाम से पहले रिवीजन और PYQs का प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इसमें आपको ये मिलेगा। 80 प्लस क्वेश्चन का टारगेट आप Geography में मेरे साथ आप अचीव कर सकते हैं अगर आप इन कोर्सेज को देखेंगे। ये कुछ प्रीवियस क्लासेस हैं जिनको आप देख सकते हैं। अकेडमी स्पेशल क्लासेस जो कि बिल्कुल फ्री क्लासेस होती हैं, मैं डेली हफ्ते में तीन से चार दिन, एक तो दस बजे से ग्यारह बजे मेरी सुबह क्लास होती है, फिर इसके बाद एक एक बजे से दो बजे मेरी एक स्पेशल क्लास होती है। दोनों स्पेशल क्लासेस हैं जिनको आप देख सकते हैं, फ्री एक्सेस आप कर सकते हैं इनको, ठीक है। और अगर आपको अनअकैडमी प्लस पर मेरा कोर्सेज ज्वाइन करने हैं तो Geography_with_Ankit ये मेरा रेफरल कोड है, इनको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और छः से बारह महीने का बीच का सब्सक्रिप्शन प्लान ही ले लीजिएगा, क्योंकि इससे कम में तैयारी नहीं होगी। तो ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, तो इसको ही आप ज्वाइन करना, ठीक है। ये मेरे बारे में कुछ बातें हैं। और अब फटाफट से ये देखो, ये टाइमिंग है जो मैं आपको बता रहा था। ये सुबह हमारी प्लस क्लास होती है और स्पेशल क्लास, फिर स्पेशल क्लास, फिर प्लस क्लास, ये इंडियन Geography क्लास है। आप सभी यूट्यूब पर सोचते होंगे कि क्लासेस डेली क्यों, मतलब यूट्यूब पर डेली वीडियोस क्यों नहीं आती, तो उसका कारण यही है कि मुझे रोज़ चार चार क्लासेस ये होती हैं, ठीक है। बाकी और भी काम होते हैं जिसकी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर मैं ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। तो आप ज्वाइन करें डेली, वहाँ पर फ़ायदा उठाएं। देखिए ये एक डीआई पूछा गया है, डाटा इंटरप्रिटेशन, जो कि Geography के पेपर में था। अब इससे आपको आंसर देना है। देखो ये ये आपसे क्वेश्चन जो पूछ रहा है इसमें किस तरीके का क्वेश्चन है। एक तरफ आपको सीरियल नंबर दिया है, इससे आपको कोई मतलब नहीं है। ये क्लास इंटरवल जो दिया है, फ्रिक्वेंसी तीन तरीके की होती है, ठीक है। जो फ्रिक्वेंसी है वो तीन तरीके की होती है, एक तो इंडिविजुअल सीरीज होती है, एक डिस्क्रीट सीरीज होती है और एक कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है। तो ये कॉन्टिन्यूस सीरीज है। इंडिविजुअल का मतलब है कंप्लीट नंबर, जैसे ये आपको नंबर दिख रहे हैं ना, तो ये कंप्लीट नंबर है, लेकिन ये इस तरीके का नहीं है। डिस्क्रीट का मतलब डेसिमल में 2.1, 3.4, 5.6 इस तरीके से पॉइंट्स में। और कंटिन्यूस का मतलब है 101 से 2, 201 से 300 और 301 से 400, इस तरीके से ये कॉन्टिन्यूस सीरीज का आपको दिया गया है। इसी से आपको, इसी पर बेस्ड पांच आपसे सवाल पूछे गए थे, उनका आपको आंसर देना था, ठीक है। देखते हैं कि वो पांचों सवाल क्या क्या है, एक एक करके सबको देखते जाते हैं। मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, ठीक। देखिए पहला क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछ रहा है कि रिलेटिव फ्रिक्वेंसी इन परसेंटेज, ठीक है, यानी कि दिए गए आंकड़ों के वर्ग सीमा में 301 से 400 के लिए, 301 से 400 यानी कि थर्ड सीक्वेंस जो तीसरे नंबर पर है इसकी बात कर रहा है।
ठीक है, 301 से 400 के लिए आपको रिलेटिव फ्रिक्वेंसी निकालनी है। ठीक है, क्या निकालनी है? रिलेटिव फ्रिक्वेंसी, वो भी परसेंटेज में निकालनी है। तो देखो इसका एक फॉर्मूला होता है रिलेटिव फ्रिक्वेंसी को निकालने का, वो मैं आपको फटाफट से बताता हूँ और इसको हम निकालते हैं। Relative frequency is equal to class frequency, class की फ्रिक्वेंसी यानी कि क्लास मतलब कौन से वर्ग के आपको निकालने, तो एक तीन सौ एक से चार सौ के बीच का निकालना है ना, तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितना है देखो, तो इसकी फ्रीक्वेंसी आपके सामने 24, और क्लास की फ्रीक्वेंसी इसको डिवाइड करना है आपको सम ऑफ ऑल फ्रीक्वेंसी, मतलब इस टोटल की जो फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर ऊपर देखो बारंबारता लिखा हुआ है ना, इसका मतलब होता है फ्रीक्वेंसी। देखिए तो अब आप इन सबको जोड़ दीजिए, अगर आप इन सभी को जोड़ देंगे तो ये मतलब ये टोटल की फ्रीक्वेंसी, क्लास की फ्रीक्वेंसी तो कितना है 24 है, तो लिख दो यहाँ पर 24, सम ऑफ ऑल, इन सबको जोड़िए जरा, तो जोड़ करके आंसर आएगा, मैंने पहले जोड़ लिया है तो इसका आंसर कितना आएगा ताकि समय बचे आपका 125। और क्योंकि परसेंटेज में निकालना है, पीछे क्या बात कही गई है परसेंटेज में, तो आपको पता है जब भी हमें परसेंटेज में निकालना होता है किसी भी चीज़ को तो हम क्या करते हैं 100 से गुणा कर देते हैं। बिल्कुल सही जवाब। हम क्या करते हैं इसे अब हम 100 से गुणा कर देंगे, ठीक है, यहाँ पर हम लगा देंगे 100। अब अगर आप इसको यहाँ पर कितना हो गया डबल जीरो लगा दीजिए और इसको डिवाइड करेंगे अगर आप, तो आपके पास आंसर आएगा 19.2, ठीक है, ये आपका आंसर होगा। तो इसका मतलब हमारा जो करेक्ट ऑप्शन क्या है सेकंड है। ये आपका पहला क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसके बाद देखिए दूसरा, ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी पूछ रहा है, यानी कि संचयी बारंबारता पूछ रहा है। संचयी बारंबारता का मतलब जो ऊपर की फ्रिक्वेंसी है उसके बाद नीचे की आएगी, इन दोनों को जोड़ो, जो जोड़ करके आया उसको फिर नेक्स्ट वैल्यू में जोड़िए, फिर नेक्स्ट वैल्यू में, फिर नेक्स्ट वैल्यू में, इस तरीके से ऐड करते हुए चलना है। अब ये क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कहाँ तक पूछ रहा है, 401 से 500, 500 तक पूछ रहा है। तो 401 से 500 तक का बीच, बीच का हम निकालते हैं। देखिए इसको जरा इरेज कर लेते हैं ताकि सही से समझ में आ जाए। 401 से 500 के बीच में, तो ये रहा 401 से 500, यहीं तक हमें क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी देखना है। देखो 4 में 12 जोड़ा 16 और 16 में 24 जोड़ा तो कितना हो गया 40, 40 में 40 जोड़ा तो 80। ये पहले इन्होंने गलत जवाब दिया था, बाद में इसको सही कर दिया था उन्होंने, तो इसका करेक्ट जवाब क्या है, बहुत आसान है, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी इसका आ गया 80, ठीक है। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट पूछ रहा है, इसमें बोल रहा है कि आपको पूरी जो डेटा सेट है, ठीक है, एंटायर डेटा सेट का क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी आपको बताना है। अभी कहाँ तक पूछा था, अभी पूछा था केवल 401 से 501, 500 तक बीच में, अब बोल रहा है कि टोटल का, ठीक है। अब टोटल का जरा जोड़ लीजिए, जब हम टोटल का जोड़ देंगे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, चार में बारह, बारह में चौबीस, चौबीस में चालीस जोड़ो कितना आएगा अस्सी, अस्सी में फिर यहाँ से ये जोड़िए, ठीक है। इन सबको इस तरीके से अगर हम जोड़ते जाएंगे तो हमारे पास बहुत आसान है, इसका जवाब आ जाएगा 125, ठीक है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या है, 125 है, ठीक है। 125 इसका करेक्ट ऑप्शन है कि इसका सवाल क्या हो गया, इसका सही जवाब 125 है, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तीन सवाल हमने सॉल्व कर लिए। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, अरिथमेटिक मीन आपसे पूछ रहा है। अरिथमेटिक मीन यानी कि औसत। देखो चाहे मीन हो, मीडियन हो, चाहे मोड हो, सभी का मतलब एक बात ध्यान रखना कि औसत निकालना है, बस तरीका अलग अलग है। ये थोड़ा सा जो काफी थोड़ा सा ये कैलकुलेशन बेस्ड सवाल है, क्योंकि इसमें बहुत भारी आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, अदरवाइज तो ये सॉल्व नहीं हो पाएगा। मतलब क्योंकि सॉल्व कर लेंगे वो स्टूडेंट जो जिनकी मैथ्स बैकग्राउंड है, मैथ्स अच्छे से आता है, वरना इतना बड़ा जो सवाल है जनरली जो स्टूडेंट ज्योग्राफी बैकग्राउंड से हैं, ह्यूमैनिटीज बैकग्राउंड से हैं, इतना अच्छा, इतना बेहतर उनका बैकग्राउंड नहीं होता है मैथ्स में कि वो इसको सॉल्व कर पाए। तो ये थोड़ा सा टफ लेवल का मैं मानूंगा कि इसको क्वेश्चन ये पूछा था। अरिथमेटिक मीन देखो, वरना निकालना इसको आसान है, लेकिन कैलकुलेशन बहुत ज्यादा है इसमें। पूछ क्या रहा है इसमें, अरिथमेटिक मीन। अब अरिथमेटिक मीन का मतलब क्या होता है, इसका फॉर्मूला क्या है, sigma F X upon N, ठीक है, is equal to X bar. X bar का मतलब मीन, यानी कि इसको हिंदी में बोलते हैं माध्य, ठीक है। माध्य आपको निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, निकालना बहुत आसान है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, लेकिन कैलकुलेशन बहुत ज्यादा है। अब टोटल का आपको अरिथमेटिक मीन निकालना है, तो टोटल का अगर आपको अरिथमेटिक मीन निकालना है तो देखो उसके लिए यह है फॉर्मूला है। अब ये क्या है जो लिखा है आपके सामने, तो कुछ नहीं है, मैं आपको बताता हूँ क्या है ये। देखो अरिथमेटिक मीन निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या है, X bar is equal to summation या फिर सिग्मा बोल लीजिए, F X upon N. F क्या है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी कहाँ दी गई है, ये फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। एफ एक्स, एक्स कहाँ पर है, तो आप कहेंगे कि ये एक्स है, चलो इसमें अगर आपको समझ में ना आए तो मैं इसमें बता देता हूँ, क्योंकि ये हिंदी में थोड़ा सा स्टेटिस्टिक्स प्रॉब्लम करती है ना। तो इसका फॉर्मूला क्या है, तो इसका फॉर्मूला है X bar is equal to F X upon N, ठीक है। एफ का मतलब फ्रीक्वेंसी, और जब दो पदों के बीच में देखो कोई निशान नहीं, कोई चिन्ह नहीं होता है, उसका मतलब होता है कि गुणा है। एक्स की वैल्यू, क्या ये एक्स की वैल्यू है, तो नहीं, ये एक्स की वैल्यू नहीं है, हमें एक्स निकालना होता है। जब इस तरीके की कॉन्टिन्यूस सीरीज होती है तो एक्स की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, तो हम इस वाले वैल्यू को और इस वाले वैल्यू को दोनों को ऐड कर देंगे, दोनों को प्लस कर देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे। एवरेज निकालना है बेसिकली। एवरेज निकालने के लिए दोनों को जोड़िए और जितनी संख्या उसे डिवाइड कर दो, पदों का योग बटे पदों का योग बटे पदों की संख्या, यही तो होता है। तो इन दोनों को जोड़ेंगे, 101 से 200 को जोड़िए, कितना हो गया 301, 301 से सॉरी 301 से दो, 301 को 200 से डिवाइड कर दो, है ना, कितना आ जाएगा 150.5, यही आ जाएगा। इसी तरीके से हमें इन सभी का x निकाल लेना है, x की वैल्यू निकाल लेनी है। तो अभी तो पहले हमें x की वैल्यू निकालनी होगी और फ्रीक्वेंसी हमारे पास है ही, इन दोनों का गुणा कर देंगे, जो हमारे पास आंसर आएगा। फिर उसको क्या करना है, उसको इस टोटल जो फ्रीक्वेंसी है, या फिर इसको हम एन एफ को हम यहाँ पर एफ भी लिख सकते हैं, इस टोटल फ्रीक्वेंसी से मल्टीप्लाई कर देना है, जो मैंने पीछे करके रखा हुआ है क्योंकि कैलकुलेशन ज़्यादा है इसलिए मैंने उसको पहले कर लिया। ठीक है, देखो तो वही मैंने जो किया है, इन दोनों को जोड़ा, दो से डिवाइड किया 150.5, फिर इन दोनों को जोड़ा, दो से डिवाइड किया तो हमारे पास x की वैल्यू ये आ गई। फिर 301 से 400 की x की वैल्यू ये है, 401 से 500, 501 से 600, 601 से 700, फिर 701 से 800, 801 से 900, 901 से 1000, और इनकी सबकी इसी तरीके से मैंने ये x की वैल्यू निकाल ली है। ठीक है, अब अगर हम इसमें आगे देखें तो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हमें दी हुई थी, है ना, फ्रीक्वेंसी हमें दे रखी है। तो अब क्या करना है, इस फॉर्मूले के अनुसार, फॉर्मूले के अनुसार हमें इस x की वैल्यू का और f का मल्टीप्लिकेशन कर देना है, गुणा कर देना है, एफ एक्स, एफ एक्स निकालना है। तो 150.5 का 4 में गुणा कीजिए तो 602। इस तरीके से इन सब की गुणा कर देनी, इन दोनों की गुणा करके यहाँ पर लिखना है। उसके बाद इन सभी को जोड़ दीजिए, समेशन ऑफ एफ एक्स लिखा है ना, जहां पर भी समेशन लगा हो इसका मतलब है इनको जोड़ना है, सम करना है टोटल का। तो इन सभी को आप जोड़िए, इन सबको जब आप जोड़ेंगे, देखो कितने बड़े बड़े नंबर हैं, ये नहीं है यहाँ पर, ठीक है, इतने बड़े नंबर है, कैसे करके स्टूडेंट कैलकुलेशन करेगा इसको, है ना, तो इसके लिए तो कैलकुलेटर होना चाहिए। तो ये टोटल हमारे पास आया 60,314.9। अब इसको 60,314.9 को ये टोटल जो फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसीज का सम 125 से अभी पहले हमने निकाला था, इसमें डिवाइड कर देना है। जब हम इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 482.5। ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, आप इसको कैलकुलेटर से भी करके देख सकते हैं। 482.5 हमारा आंसर, तो यहाँ पर उसको मानते हैं हम राउंड फिगर में कि 483, ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, तो ये सॉल्व हो गया सवाल। अंतिम सवाल बचा, इसमें क्या पूछा है, तो इसमें पूछा है which one of the following is the mode value. Mode यानी कि बहुलक, जनरली बहुलक नहीं पूछा जाता है, और पूछा भी गया तो ये तो फिर देखो कंटिन्यूस सीरीज में पूछा गया है। ठीक है, कंटिन्यूस सीरीज में ये पूछा गया है, अदरवाइज तो फिर वो सिंपल सा फॉर्मूला ही पूछते हैं। मोड वैल्यू आपको निकालनी है इसमें, तो मोड वैल्यू निकालने के लिए भी देखो फॉर्मूला होता है, कंटिन्यूस सीरीज का फॉर्मूला अलग होता है। ठीक है, जो आपने एन प्लस वन वाला फॉर्मूला देखा वो अलग है, ये कंटिन्यूस सीरीज का फॉर्मूला है।
Z यानी कि बहुलक। तो इसका फॉर्मूला देखो, L plus L plus F one minus F O और डिवाइड करो इसको two F one minus F O minus F two और गुणा कर दीजिए आई से। अब ये इन सब का मीनिंग क्या है, तो यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है L का मतलब है बहुलक वर्ग अंतराल का निचली सीमा मूल्य। अभी कैसे आपको समझ में आ जाएगा। F1 का मतलब होता है वर्ग अंतराल की आवृत्ति, जिसका हमें निकालना है, वर्ग अंतराल की आवृत्ति। ओके, फ्रीक्वेंसी कितना आया है। इसके अलावा वर्ग अंतराल से पहले जो ये एफ ओ है, इसका मतलब है जो बहुलक है, बहुलक वर्ग अंतराल से पहले के वर्ग अंतराल की आवृत्ति। और इसके अलावा देखिए <coughs> इसके अलावा अगर हम देखें एफ टू, एफ टू का मतलब क्या होता है, एफ टू का मतलब है कि बहुलक वर्ग अंतराल के तुरंत बाद वाले वर्ग अंतराल की आवृत्ति, और आई का मतलब है वर्ग अंतराल का विस्तार, यानी कि जो सबसे टॉप और सबसे लोएस्ट पर है इनका कितना डिफरेंस कितना है। ठीक है, तो ये हमारे सामने आ गया है। एल का मत-, एल मतलब हो गया 401, अगर हम उधर डेटा सेट में देखें तो एफ वन का मतलब है 40 और एफ ओ का मतलब है 24, एफ टू का मतलब है 16 और इनका डिफरेंस है कितना 99। ठीक, यहाँ पर अगर आप इसको फॉर्मूले में रख के देखें तो ये एल यहाँ पर आएगा, सॉरी एल प्लस वन इस तरीके से आएगा। तो हमने सबको फॉर्मूला में लगा दिया, ठीक है, और बस इनको माइनस किया पहले तो आ गया हमारे पास 16, ये ब्रैकेट में है, इन सबको माइनस करेंगे तो आएगा 40 और गुणा 99। इसके अलावा यहाँ पर देखिए अभी इसको हमने क्या किया, डिवाइड किया और कोष्टक से बाहर आ गया ये 401 प्लस ये कितना है उनचालीस दशमलव छः। अब इन दोनों को जोड़ दो तो हमारे पास आंसर आ गया 440.6। ठीक है, इसका अब इसको ये आपको पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से इसको डाउनलोड कर लेना और आराम से बैठ के देखते रहना। तो इसका मोड वैल्यू क्या है, क्या आंसर आया हमारा 440.6। 440 का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर ठीक है कि हमारा ऑप्शन क्या है, ये वाला चार सौ दस चालीस दशमलव छः का ये वाला ऑप्शन हमारा सही है, मतलब राउंड फिगर में छः है उसको आगे ही लेकेंगे तो एक डिजिट आगे आएगा 441, हमारा ऑप्शन करेक्ट हो गया। ठीक है, तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा पूरा डेटा सेट। ठीक, इसको एक बार जरा अपने से अपने लेवल पर भी आपको देखना है। और ये नया कोर्स मेरा लॉन्च हो रहा है, इसमें ज़रूर से एनरोल कराइएगा। ठीक है, अनअकैडमी की प्रोफाइल का लिंक मेरा नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाके आप फॉलो कर सकते हैं और ये सारे जो कोर्सेज हैं वगैरह इन सबको देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और अगर कोई कुछ बात समझ में ना आई हो, कोई क्वेश्चन समझ में ना आ रहा हो, तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। ठीक है।
कमेंट में आप लिख के बता सकते हैं अगर कुछ समझ में ना आया हो तो। और अगर ज्वाइन करना चाहते हैं अनअकैडमी प्लस तो मेरा रेफरल कोड ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। और कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, ठीक है, और टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लें, ठीक है। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.